हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है PSOnlineClasses में। आज हम लोग देखेंगे मध्यप्रदेश करंट अफेयर्स साप्ताहिक। इसमें इंक्लूड किया गया है अक्टूबर 2018 का दूसरे सप्ताह के जो इंपॉर्टेंट करंट अफेयर क्वेश्चंस हैं। चलिए पहले क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट में बोला जा रहा है, मध्यप्रदेश के भोपाल शहर में बनने वाले मेट्रो रेल प्रोजेक्ट के लिए कौन सी अंतर्राष्ट्रीय बैंक फाइनेंस करेगी? इसके लिए चार ऑप्शन है। Option number A European Investment Bank EIB, option number B एशियाई डेवलपमेंट बैंक एडीबी जिसका हेडक्वार्टर है फिलीपींस मनीला में, option number C World Bank जिसका हेडक्वार्टर है वॉशिंगटन डीसी यूएसए में, option number D New Development Bank NDB जिसका हेडक्वार्टर है शंघाई में। इसका राइट आंसर देखें क्या है। इसका राइट आंसर है option number A European Investment Bank EIB। Madhya Pradesh का जो भोपाल शहर है उसमें बनने वाले मेट्रो रेल प्रोजेक्ट के लिए यूरोपियन इन्वेस्टमेंट बैंक फाइनेंस करेगी, जबकि जो इंदौर में मेट्रो रेल प्रोजेक्ट बनाया जाएगा उसके लिए एशियाई डेवलपमेंट बैंक एडीबी और न्यू डेवलपमेंट बैंक एनडीबी मिलकर फाइनेंस करेगी। ये था क्वेश्चन नंबर वन। दूसरा देखेंगे, क्वेश्चन नंबर दूसरे में बोला गया है अन्नपूर्णा देवी का हाल ही में मुंबई में स्थित कैंडी अस्पताल में इक्यानवे की उम्र में निधन हो गया है, वह किस क्षेत्र से संबंधित थी? इसके लिए चार ऑप्शन है। ऑप्शन नंबर ए पत्रकारिता, ऑप्शन नंबर बी शास्त्रीय संगीतकार, option number C acting, option number D वैज्ञानिक। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी शास्त्रीय संगीतकार। हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीतकार अन्नपूर्णा देवी का हाल ही में मुंबई में स्थित कैंडी अस्पताल में इक्यानवे की उम्र में निधन हो गया। और जो शास्त्रीय संगीतकार अन्नपूर्णा देवी हैं ये पद्म भूषण से सम्मानित की गई थी। और अन्नपूर्णा देवी का जन्म 1927 में मध्यप्रदेश के मैहर जो सतना जिले में है वहां पर हुआ था। वह मैहर घराने से संबंधित थी। नेक्स्ट देखेंगे, क्वेश्चन नंबर थर्ड में बोला गया है प्रसिद्ध कलाकार किशोर कुमार जो खंडवा के रहने वाले थे उनकी पुण्यतिथि पर हर साल दिया जाने वाला राष्ट्रीय किशोर अलंकरण सम्मान 2017-18 से किसको नवाजा जाएगा? इसके लिए चार ऑप्शन है। Option number A Salman Khan, option number B Priyadarshan, option number C Lata Mangeshkar, option number D Kamal Haasan. इसका राइट आंसर है option number B Priyadarshan. Film निर्माता और निर्देशक प्रियदर्शन है, इनको 2017-18 के राष्ट्रीय किशोर अलंकरण सम्मान से नवाजा जाएगा। और ये निर्धारित जो सम्मान है ये 13 अक्टूबर को दिया जाता था। इस साल 13 अक्टूबर को आचार संहिता लगने के कारण ये अवार्ड इनको आचार संहिता समाप्त होने के बाद दिया जाएगा।
क्वेश्चन नंबर फोर देखेंगे। इसमें बोला गया है, मध्य प्रदेश सरकार ने हाल ही में होशंगाबाद जिले की रहने वाली हर्षिता तोमर को विक्रम पुरस्कार, जिसकी राशि एक लाख रुपए है, उससे सम्मानित किया। वह किस खेल से संबंधित है? इसके लिए चार ऑप्शन है। ऑप्शन नंबर ए भाला फेंक, option number B sailing, option number C shooting, option number D discus throw. इसका सही आंसर है option number B sailing. Madhya Pradesh सरकार ने हाल ही में होशंगाबाद जिले की रहने वाली हर्षिता तोमर को विक्रम पुरस्कार से सम्मानित किया। हर्षिता तोमर सेलिंग खेल से संबंधित हैं। 16 साल की जो हर्षिता तोमर है वो इंडोनेशिया में जो अभी हाल ही में एशियाई खेल हुए 2018 के, उसमें 4.7 ओपनर लेजर सेलिंग चैंपियनशिप में इन्होंने ब्रॉन्ज मेडल जीता है था। जो हर्षिता तोमर है ये सेलिंग में मेडल जीतने वाली देश की सबसे छोटी उम्र की महिला सेलर बन गई हैं। नेक्स्ट देखेंगे क्वेश्चन नंबर फिफ्थ में बोला गया है, मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने हाल ही में स्टार्टअप फंड में राज्य में उद्यमी एक्टिविटी को प्रमोट करने के लिए कितना फंड देने की घोषणा की? इसके लिए चार ऑप्शन है। ऑप्शन, ऑप्शन नंबर ए 100 करोड़ रुपए, ऑप्शन नंबर बी 500 करोड़ रुपए, ऑप्शन नंबर सी 300 करोड़ रुपए, ऑप्शन नंबर डी 200 करोड़ रुपए। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए 100 करोड़ रुपए। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने हाल ही में स्टार्टअप फंड में राज्य में उद्यमी एक्टिविटी प्रमोट करने के लिए 100 करोड़ रुपए का फंड देने की घोषणा की। नेक्स्ट देखेंगे क्वेश्चन नंबर सिक्स में बोला जा रहा है, मध्य प्रदेश राज्य के किस शूटर ने हाल ही में इटली में खेली गई world shooting para sports world championship में शानदार प्रदर्शन करते हुए रिकॉर्ड सिल्वर मेडल जीता? इसके लिए चार ऑप्शन है। Option number A Shefali Rajak, option number B Harshit Tiwari, option number C Harsha Varman, option number D Ankit Agarwal. इसका राइट आंसर है option number B Harshit Tiwari. Madhya Pradesh राज्य शूटिंग एकेडमी के शूटर हैं हर्षित तिवारी। इन्होंने हाल ही में इटली में खेली गई world shooting para sports world cup championship में शानदार प्रदर्शन करते हुए रिकॉर्ड सिल्वर मेडल जीता। और जो ये इवेंट हुआ था ये सिंगल ट्रैप टीम स्पर्धा थी। इसमें हर्षित तिवारी जो मध्य प्रदेश के थे, पंजाब के राजवीर सिंह और राजस्थान के बालेंदु सिंह की तिगड़ी जो थी, इन्होंने 299 अंक हासिल किए थे, जिसमें इनको सिल्वर मेडल मिला। और जबकि इसी इवेंट में इटली ने 311 अंकों के साथ गोल्ड मेडल जीता और फ्रांस ने 297 अंकों के साथ ब्रॉन्ज मेडल जीता। नेक्स्ट देखेंगे क्वेश्चन नंबर सातवां बोला जा रहा है कि फारूकी वंश का संबंध मध्य प्रदेश के किस किले से था?
इसके लिए चार ऑप्शन है। ऑप्शन नंबर ए असीरगढ़ का किला, ऑप्शन नंबर बी बांधवगढ़ का किला, ऑप्शन नंबर सी चंदेरी का किला, ऑप्शन नंबर डी रायसेन का किला। इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए असीरगढ़ का किला। जो असीरगढ़ का किला है जो मध्य प्रदेश के बुरहानपुर जिले में है। फारूकी वंश का संबंध असीरगढ़ किले से था। असीरगढ़ के किले का निर्माण किसने कराया था? ये आशा अहीर नामक एक व्यक्ति ने कराया था। जो फिरोज शाह तुगलक है उसका एक सिपाही था मलिक खान, उनके पुत्र थे नासिर खान फारूकी। इन्होंने आशा अहीर को पराजित कर असीरगढ़ किले पर अधिकार जमा लिया था और कई सालों तक राज्य किया था। इस वंश का आखिरी राजा बहादुर शाह फारूकी था, जिसको अकबर ने हराकर किले पर अधिकार कर लिया था। ये थे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो थे सेकंड वीक अक्टूबर 2018 से। Thank you very much for watching this.